मैं Yashvardhan Sharma infinite education से आप सभी का डिजिटल क्लासेस में स्वागत करता हूँ। आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है एक यूनिक सब्जेक्ट psychology, जिसमें सभी को डर लगा रहता है psychology में कि psychology कैसे पढ़े, क्या है psychology, ये सभी मैं आज आपको कवर करवाने वाला हूँ। आज हम psychology स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें हम सबसे पहले तो आज जो पढ़ने वाले हैं वो है टुडे क्लास। आज की क्लास में हम पढ़ेंगे introduction and meaning of behaviour. ये जो मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करवा रहा हूँ ये आपके दो बुक psychology की जो दो किताबें हैं, दो राइटर्स की जो किताबें हैं, उन में से दो किताबों में से नोट्स को कंबाइंड करके और ये नोट्स मैं आपको प्रोवाइड करवा रहा हूँ। इसलिए ये ना समझे कि आपके जो ये नोट्स हैं इनसे कुछ नहीं होगा, ये बहुत कुछ बहुत एक्स्ट्रा सफिशिएंट नोट्स है, इसलिए पेशेंस रखें और जो वीडियो है उनको देखते रहें। चलते हैं आगे की तरफ। इंट्रोडक्शन पार्ट फर्स्ट आता है psychology. सबसे पहले तो आएगा सर कि psychology होती क्या है, ठीक है। psychology क्या होती है, ये psychology जो वर्ड है जो किसने दिया, ठीक है, कौन सी लैंग्वेज में है, कौन से वर्ड में है, psychology का जो मीन्स होता है वो क्या होता है, ये सब पढ़ेंगे। तो इसमें ऐसे लिख रखा है psychology, जो psychology है वो क्या है, एक सॉरी psychology एक ग्रीक वर्ड है, ग्रीक शब्द है। और जो psychology है इससे हम टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। कौन कौन से? फर्स्ट इज, ऐसे अपन ने इसको काट दिया तो फर्स्ट तो हो गया इसका part psyche and second is logos, ठीक है। जो साइकी वर्ड है उसका मीन्स होता है सोल, और जो लोगस है उसका होता है स्टडी ऑफ या नॉलेज ऑफ। क्या होता है? स्टडी ऑफ या नॉलेज ऑफ। चलते हैं आगे की तरफ, यहाँ तो कोई दिक्कत।
इस प्रकार हम देखें तो जो psychology वर्ड है उसका मीन्स क्या होगा? That psychology means study of soul. इस प्रकार जो psychology का अर्थ निकलता है वो निकलता है study of soul. Got it. हमने क्या पढ़ा है अभी तक? हमने पढ़ा है psychology एक क्या है, ग्रीक वर्ड है। साइकी का मीन्स होता है सोल और लोगस का होता है स्टडी ऑफ या नॉलेज ऑफ। तो इसलिए हम क्या कह सकते हैं इसको, सोल की स्टडी या सोल की नॉलेज, ये कह सकते हैं ना। ये क्या है, ग्रीक वर्ड। और यही ये लिख रखा है आपके psychology means study of soul. आगे चलते हैं इंट्रोडक्शन पार्ट। एक मिनट, सॉरी, psychology का इंट्रोडक्शन पढ़े हम। तो इसमें क्या होता है मैं आपको बताऊं। psychology के इंट्रोडक्शन में आपके जो फर्स्ट लाइन है वो है psychology is an offspring of philosophy. जो psychology सब्जेक्ट है वो ऑफ स्प्रिंग है या ऑफ स्प्रिंग या संतान, या अब इसमें संतान क्या होगी, यानी कि उसका एक टुकड़ा मान लो या कुछ भी मान लो, ऑफ स्प्रिंग है किसकी, फिलोसॉफी की। जो फिलोसॉफी सब्जेक्ट है उसकी क्या है, ऑफ स्प्रिंग है कौन, psychology. आगे चलते हैं। The word soul was, the word soul was used vaguely and there were many interpretations that could be given to it. यहाँ ऐसे लिख रखा है, ये ऐसे कह रहा है कि the word soul was used vaguely. यहाँ पे जो सोल वर्ड है, सोल शब्द है, जिसे सोल है वो क्या है, वेग्यूली थोड़ा बहुत यूज हुआ है यहाँ पर, जिस and there were many interpretation, जिसकी कई that could be given to it, जिसकी यहाँ पर कई मेनी इंटरप्रिटेशंस यानी कई व्याख्या, व्याख्याएँ या सिद्धांत है वो दिए गए हैं। आगे चलते हैं। लेटर ऑन विलियम जेम्स, कौन, William James used the term mind which replaced soul. जो हम इतनी देर से, इतने टाइम से अभी जो हम पढ़ रहे थे, क्या पढ़ रहे थे, हम पढ़ रहे थे जो सोल पढ़ रहे थे अभी, ये सोल कि भाई psychology होती है, psychology स्टडी ऑफ सोल होती है, उसकी जगह जो विलियम जेम्स है इन्होंने क्या किया, माइंड को माइंड से रिप्लेस कर दिया। किसे? सोल को। जो सोल पढ़ रहे थे उसे माइंड से रिप्लेस कर दिया। आगे बात समझ में, चलो आगे चलते हैं। क्या कर दिया, जो पहले सोल थी उसे अब माइंड से रिप्लेस कर दिया। ठीक है। As year went the meaning of psychology changed. जैसे जैसे समय बीतता गया जो psychology की मीनिंग है वो क्या हो गई, चेंज हो गई, चेंज हो गई भाई। अब क्या है, some scientist like William sorry Wilhelm Wundt of German define psychology as the study of consciousness. जो ये साइंटिस्ट है इन्होंने क्या किया, ये जर्मन साइंटिस्ट है, ये आए, इन्होंने psychology को डिफाइन किया और ये क्या कहते हैं, ये अलग ही कह रहे हैं, ये ऐसे कह रहे हैं जो psychology है वो क्या है, study of consciousness. Consciousness, consciousness यानी होता है चेतना, चेतना का अध्ययन ही क्या है, psychology. ये ऐसे कह रहे हैं सर। ये साइंटिस्ट है ना, इसको याद रखें आप, ये अब बहुत इंपॉर्टेंट है, इम्पोर्टेंट है ये, इसे याद रखें। आगे चलते हैं। However, however this was also discarded in the course of time and the current definition of psychology is, ये ऐसे इसका हिंदी ऐसे है, however this was also discarded in the course of time, समय के चलते या समय के निकलने के दौरान जो अभी ये दी थी ना, ये वाली कॉन्शियसनेस वाली, psychology as the study of consciousness, इसे भी क्या कर दिया गया, डिस्कार्डेड, खारिज कर दिया गया। और जो करंट डेफिनेशन है psychology की, जो अभी वर्तमान में चल रही है psychology की, वो क्या हो गई, systematic study of human and animal behaviour, animal and animal behaviour came to be accepted. अब क्या हुआ, जो systematic study of human and animal behaviour, ये हो गई अब psychology की डेफिनेशन। आगे बात समझ में, यहाँ तो कोई दिक्कत, came to be, came to be accepted, ये जो डेफिनेशन है ना, ये वाली, ये आपके एक्सेप्टेड की गई है, systematic study of human and animal behaviour. आगे चलते हैं हम।
अब क्या हुआ, study of soul, study of mind, study of behaviour और स्टडी ऑफ कॉन्शियसनेस, ये तीनों चारों है, ये क्या है, these all component are psychology. ये चारों कंपोनेंट है या तत्व है, ये क्या है, psychology. क्लियर? यहाँ तो कोई दिक्कत? ये चारों क्या हो गई, psychology हो गई। आगे क्या है देखो, हाँ, as Ebbinghaus a German psychologist has rightly stated, जो जर्मन साइकोलॉजिस्ट है कौन, एबिंगास, इन्होंने क्या किया, एक कथन या तथ्य मान लो या फिर एक लाइन बोली है, वो क्या है लाइन, वो लाइन है आपके सामने, psychology has long past but a short history. ये ऐसे बोलते हैं जो psychology है वो लंबा अतीत है, लंबा पास्ट है, लेकिन शॉर्ट हिस्ट्री है, लेकिन इसकी जो हिस्ट्री है वो क्या है, शॉर्ट है। Psychology has long past but a short history. यहाँ तक कोई दिक्कत? अब देखो यहाँ तक एक हमने जो आज हमने दो टॉपिक लिए हैं, एक तो क्या था टू डे क्लासेस में, एक तो आपके सामने था इंट्रोडक्शन पार्ट और एक था मीनिंग ऑफ बिहेवियर। इसमें से हमने इंट्रोडक्शन पार्ट थोड़ा थोड़ा बहुत हमने आज कवर कर लिया है, बाकी का हम कल भी करेंगे थोड़ा बहुत। इंट्रोडक्शन ओरिजिन लेंगे कल, meaning, meaning and definition, origins, किसकी, किसकी ओरिजिन, psychology की उत्पत्ति कैसे हुई, इसका जनक कौन है, फादर कौन है, ये सब हम कल नेक्स्ट, ये कल यानी कि नेक्स्ट क्लास में लेंगे। आज हमने थोड़ा बहुत इंट्रोडक्शन पार्ट पढ़ा है, अब मीनिंग ऑफ बिहेवियर पढ़ रहे हैं। अब हम एक बार इसको वापस रिवाइज कर लेते हैं जिससे आपके दिमाग में सेट हो जाए कि हमने क्या पढ़ा है अभी तक। ठीक है, सबसे पहले तो आता है, एक नया पेज ले लेते हैं, ये नया पेज ले लिया अपने। इसमें देखो आज हमने सबसे पहले तो पढ़ा है जो psychology है वो क्या है, एक कौन सा वर्ड है, ग्रीक वर्ड है। ठीक, अगली इसके बाद में हमने पढ़ा था क्या हो गया, ग्रीक वर्ड हो गया। इसके बाद में हमने पढ़ा था जो psychology है, इसे हम इस वर्ड को टू पार्ट में डिवाइड करते हैं। एक तो हो गया साइकी एंड एक हो गया लोगस। ठीक, अब जो साइकी है एंड लोगस है, तो साइकी का मीन्स क्या होता है? साइकी की मीनिंग क्या होती है एंड लोगस की क्या होती है? लोगस की तो होती है स्टडी ऑफ, ठीक, और जो साइकी है इसकी होती है सोल। स्टार्टिंग में हमने ये पढ़ा है, ठीक, आगे समझ में। इसके बाद में हमने क्या पढ़ा, इसको हटा देते हैं। इसके बाद में हमने पढ़ा था, देखो एक मिनट, हम्म, इसके बाद में हमने लिया था जो अपने क्या था, psychology इज, तो psychology इज, जो psychology है ना, इसकी हमने ऑफ स्प्रिंग है, psychology is offspring of किसकी है बताओ जल्दी, फिलोसॉफी, फिलोसॉफी की। क्लियर, यहाँ तक पढ़ लिया। इसके बाद में हमने क्या पढ़ा, याद करो। इसके बाद में हमने लिया था, देखो जो psychology है वो क्या है, इस पेज पे आ जाओ आप तो। हम साइक the word soul was used vaguely, जो हमने यहाँ पर एक मिनट, हमने जो वर्ड लिया था कौन सा, सोल, तो यहाँ पर ये जो सोल वर्ड है जो क्या कह रहा है ये, the word soul was used vaguely, यहाँ पे जो सोल वर्ड है ये थोड़ा बहुत ही यूज हुआ है vaguely. There were many interpretations that could be given to it, और यहाँ पर जो सोल वर्ड है इसके कई व्याख्याएँ दी गई है, ठीक है। Later on William James used the term mind. अब जो यहाँ पर सोल थी इसको माइंड में रिप्लेस कर दिया किसने, किसने कर दिया, विलियम जेम्स ने, ठीक है। चलते हैं आगे की तरफ। आगे आया था अपने सोल, को माइंड में रिप्लेस कर दिया। एस ईयर वेंट, जैसे जैसे समय बीतता गया जो psychology की मीनिंग है वो क्या हो गई, चेंज होती गई। ठीक है, some scientist like Wilhelm Wundt of Germany, Wilhelm Wundt जो जर्मनी के साइंटिस्ट है, उन्होंने psychology को कैसे डिफाइन किया, एज ए कॉन्शियसनेस। ठीक है, इसके बाद में आया, इसको भी हमने खारिज कर दिया है। और करंट डेफिनेशन आई वो क्या आ गई, study, systematic study of human and animal behaviour. ठीक है, और ये आपके क्या हो गई, these all component are psychology. Psychology of study of soul, study of mind, study of behaviour and consciousness. इसके बाद में जो अपने एबिंगास थे जर्मन के साइकोलॉजिस्ट, इन्होंने एक कथन दिया या फिर एक इस, कथन दे दिया इस, इन्होंने स्पीच मान लो या कुछ भी मान लो, इन्होंने कहा कि psychology has long past but a short history. जो psychology है वो लंबा अतीत है, बहुत ही पुराना अतीत है, लेकिन इसकी जो हिस्ट्री है वो क्या है, शॉर्ट है। ठीक है, अब यहाँ तक पढ़ लिया। अब इसमें हमने एक बात आपने नोटिस की हो तो मैं आपको बताऊँ, इसमें देखो सबसे पहले तो हमने जो psychology है उसकी मीनिंग देखी, वो पहले तो थी किसमें, सोल में, उसके बाद में आई माइंड, उसके बाद में आई कॉन्शियसनेस, और उसके बाद में किसमें आ गई, बिहेवियर में, बिहेव। ठीक है, यानी स्टार्टिंग में तो किसमें थी, सोल में, उसके बाद में माइंड में कन्वर्ट हुई। जैसे जैसे समय बीत निकल रहा है जो psychology की मीनिंग है वो चेंज हो रही है, कॉन्शियसनेस में आई, फिर आ गई बिहेवियर में, बिहेव में। तो ये बात यहाँ पे नोटिस करने की है। आगे चलते हैं हम, ए, एक मिनट यहाँ पे, हम्म। फिर आता है अपने मीनिंग ऑफ बिहेवियर। अब पढ़ेंगे meaning of behaviour. Introduction part complete, now behaviour, meaning of behaviour. जो बिहेवियर है उसकी मीनिंग क्या होती है, आगे चले। Any Any manifestations of life is activity and behaviour is a collective name of for this activities. ऐसे कह रहा है कि जो अभिव्यक्ति है, कोई अभिव्यक्ति, इफ़ एनी मैनिफेस्टेशंस अभिव्यक्ति ऑफ लाइफ, जो लाइफ है वो क्या है, एक्टिविटी है। लाइफ इज एक्टिविटी, जीवन एक गतिविधि है। And behaviour is a collective name of for collective name for this activities. और जो बिहेवियर है वो क्या है, कलेक्टिव नेम है। कलेक्टिव नेम यानी कि, अ, इसको अपन बोलेंगे कलेक्टिव नेम, सामूहिक नाम बोल दो, हम्म, सामूहिक नाम या फिर collective name of this activities. Life क्या है, एक्टिविटी है। लाइफ क्या है, एक्टिविटी है। और जो बिहेवियर है ये इसका कलेक्टिव नेम है इस एक्टिविटीज़ का। गॉट इट। आगे चलते हैं। The term, the term behaviour include the following. जो बिहेवियर के जो टर्म है उनमें हमने इंक्लूड किया गया है किन्हें, जो हम पढ़ेंगे आगे की तरफ। पेज चेंज, ये मोटर और कॉग्निटिव एक्टिविटीज़। बिहेवियर के जो टर्म है उनमें हमने इनको इंक्लूड किया है। फर्स्ट है अपने, फर्स्ट वन इज मोटर और कॉग्निटिव एक्टिविटीज़। इसमें कौन-कौन से ग-, एक्टिविटीज़ इंक्लूड है, वॉकिंग हो गया, स्विमिंग हो गया और डांसिंग हो गया। ये भी क्या है, बिहेवियर ही है। Second one is cognitive activities. इसमें कौन-कौन से शामिल है, thinking, reasoning and imagining. And third one is, third one and last one is affective activities. किस किस का हमें इफेक्ट पड़ता है, अफेक्ट होता है, जैसे फीलिंग हो गया, हैप्पी, सैड, एंग्री, यानी कि हमें कोई प्रभाव पड़ा किसी का तो हम, हमें फीलिंग क्या क्या होगी, हैप्पी होंगे हम, सैड हो जाएँगे और एंग्री, गुस्सा हो जाएँगे कोई बुरी बात हुई तो। तो इससे हम समझने की कोशिश करें तो मोटर है, क्या है मोटर, हाँ ऐसे समझो इसको, अभी अभी याद आया है ऐसे कि मोटर है, मोटर में क्या लगता है, फ्यूल, किसी दूस किसी उसकी इंजन वगैरह या कुछ भी हो उसका, उसकी मोटर देख लो, उसमें क्या लगेगा, फ्यूल। और फ्यूल में फ्यूल मान लो तो जैसे हम वॉकिंग करते हैं, स्विमिंग करते हैं, डांसिंग करते हैं, इसमें हमारा फ्यूल है, एक प्रकार का ईंधन, वो काम में लेते हैं। कैसे, जैसे हम चल रहे हैं तो हम थक जाएँगे फिजिकली रूप से, तो फिजिकली रूप से अगर हम सोचें, फिजिकली रूप में जो जो एक्टिविटीज़ आती हैं वो आती है मोटर में, ठीक है। और process of thinking it called cognitive activities, और जो सोचने की जो चीज़ें हैं वो आती है कॉग्निटिव में। और अफेक्टिव प्रभाव पड़ा, किसी भी बात का हमें अच्छा या बुरा प्रभाव पड़ा, वो आती है अफेक्टिव एक्टिविटीज़ में, जैसे फीलिंग हैप्पी, सैड, एंग्री, ये ऐसे याद रखो आप, ठीक। कैसे याद रखोगे, मोटर, मोटर में क्या आ गया, फिजिकल एक्टिविटीज़ आ गई, जैसे वॉकिंग, स्विमिंग, डांसिंग एटसेट्रा। और कॉग्निटिव है, इसमें आ गया अपने process of thinking, reasoning, imagining, जो माइंड की एक्टिविटीज़ है सोचने की, वो किसमें आती है, कॉग्निटिव में। और अफेक्टिव है, नाम से पता चल रहा है प्रभाव पड़ रहा है, अच्छा या बुरा प्रभाव पड़ रहा है किसी भी बात का, वो किसमें आ गया, अफेक्टिव में आगे। And then I think last slide है, तो behaviour include not only the conscious, behaviour include not only the conscious behaviour and activities of human mind but also the subconscious and unconscious. ये है देखो बात, ये ऐसे कह रहा है कि जो बिहेवियर है अपना, उसमें केवल बिहेवियर में हमने ह्यूमन माइंड, मानव के जो माइंड है उसे और उसकी एक्टिविटीज़ को ही इंक्लूड नहीं किया है, बल्कि हमने सबकॉन्शियस एंड अनकॉन्शियस, कॉन्शियस यानी होता है चेतना, तो सबकॉन्शियसनेस क्या हो गया, अर्ध चेतना, ठीक है, और अनकॉन्शियसनेस यानी हो गया अचेतना। हमने इनको भी शामिल किया है, किसने, बिहेवियर बिहेवियर में हमने चेतना को ही शामिल नहीं किया है, क्योंकि जो पहले हमने पढ़ी थी उसकी डेफिनेशन पढ़ी थी हमने, आप याद करो उसकी हमने डेफिनेशन पढ़ी थी विलहेल्म विलहेल्म वुंट की हमने जो डेफिनेशन पढ़ी थी psychology की, वो कह रहा था कि psychology is the study of consciousness. अरे तुम्हें दिखा देता हूँ मैं एक बार, कहाँ गया, हम्म, ये ये वाली, ठीक है, ये पढ़ा था हमने विलहेल्म वुंट की कि psychology स्टडी ऑफ कॉन्शियसनेस। जो psychology है वो क्या है, कॉन्शियसनेस या चेतना की स्टडी है। इसको हमने बाद में खारिज कर दिया, डिस्कार्ड कर दिया, और फिर हमने कहा कि is it is the systematic study of human and animal behaviour, ये कहा हमने। तो ये ऐसे ही कह रहा है कि जो बिहेवियर है ना वो ओनली कॉन्शियसनेस यानी कि ओनली कॉन्शियस की ही नहीं बल्कि सब कॉन्शियस एंड अनकॉन्शियस दोनों दोनों तीनों का इंक्लूड किया गया है हमने इसमें, ठीक है। यहाँ तो कोई दिक्कत, एक बार वापस रिवाइज करवाऊँ, चलो एक बार वापस माइंड आउट कर लो। सबसे पहले हमने आपका स्वागत किया, फिर इंट्रो दिया, उसके बाद में हम आज की क्लास में हमने ये पढ़ने वाले थे ये बताया। इसके बाद में इंट्रोडक्शन पार्ट पे आए और psychology की मीनिंग दी। Psychology it's divided into two part, psyche and logos. And then जो psychology वर्ड है वो है ग्रीक वर्ड। साइको साइकी का मीन्स होता है soul and logos means study of या नॉलेज ऑफ। इसके बाद में आगे बढ़े, psychology मीन्स क्या होगी, study of soul. Introduction part पे आए, psychology is offspring of philosophy subject. जो psychology है वो क्या है, ऑफ स्प्रिंग है किसकी, फिलोसॉफी सब्जेक्ट की। उसके बाद में हमने पढ़ा the word soul was used vaguely. दो जो सोल वर्ड था वो हमने थोड़ा बहुत यूज़ लिया गया है। देयर वर मेनी इंटरप्रिटेशंस, यहाँ पर जो सोल है इसके कई व्याख्याएँ दी गई है। उसके बाद में आए लेटर ऑन विलियम जेम्स, जो विलियम जेम्स साइंटिस्ट है उन्होंने क्या कहा, जो सोल की जगह उन्होंने माइंड को रिप्लेस्ड कर दिया, used the term mind which replaced to soul. फिर क्या हो गया, जो सोल थी उसकी जगह माइंड आ गया। अब जैसे जैसे समय बीता जो psychology है उसकी जो मीनिंग है वो भी क्या हो गई, चेंज हो गई, ठीक। Some scientist like Wilhelm Wundt of German define psychology is the study of consciousness. ये याद रखिए आप, ये फादर है, कल बताऊंगा मैं आपको लास्ट नेक्स्ट क्लास में।
क्योंकि आज ही बता दूँगा सारा तो कल मज़ा नहीं आएगा। Some scientist like Wilhelm Wundt of Germany define psychology as the study of consciousness. जो विलहेल्म वुंट है उन्होंने कहा कि psychology तो एक कॉन्शियसनेस की स्टडी है। आगे चले, हाउएवर बाद में इसे भी खारिज कर दिया गया और इसके बाद में हम जो करंट डेफिनेशन आती है वो आती है systematic study of human and animal behaviour, जो कि अब एक्सेप्ट की हुई है। आगे चले, उसके बाद में आया आपके study of soul, study of mind, study of behaviour and study of consciousness is all the component are psychology. ठीक, नेक्स्ट आगे बढ़े हम। As Ebbinghaus a German psychologist has rightly stated, हाँ फिर जो एबिंगस जर्मन के साइकोलॉजिस्ट है उन्होंने एक लाइन दी है, वो है psychology हैज़ लॉन्ग पास्ट। जो psychology है उसका लंबा अतीत है, लंबा पास्ट है, लंबा भूत है, भूतकाल में लंबा पास्ट है, बट ए शॉर्ट हिस्ट्री, लेकिन उसकी जो हिस्ट्री है वो क्या है, शॉर्ट है। आगे चले, फिर आया अपने मीनिंग ऑफ बिहेवियर। इसके, इस मीनिंग ऑफ बिहेवियर में पढ़ा कि any manifestations of life is activities. जो लाइफ है वो तो क्या है, एक एक्टिविटी है, और बिहेवियर क्या है, it's a collective name for this activities. जो इसकी एक्टिविटीज़ है उसका कलेक्टिव नेम क्या है, behaviour. The term behaviour include, the term behaviour include the following. Include किस किस को किया गया है, हमने इंक्लूड किया गया है। First one is motor and cognitive. मैंने आपको बताया मोटर को इसके एग्जाम्पल कैसे याद रखने हैं। मोटर, मोटर में क्या होती है, मोटर चलती है, उसमें फ्यूल लगता है, तो मोटर एक फिजिकल एक्टिविटीज़ मान लो इसे आप, तो जितने भी फिजिकल एक्टिविटीज़ है वो किसमें आती है, मोटर एंड कॉग्निटिव एक्टिविटीज़ में, जैसे वॉकिंग, स्विमिंग, डांसिंग एटसेट्रा। और कॉग्निटिव है, it's a process of thinking, it called cognitive. Thinking आ गया, रीजनिंग आ गया और इमेजिनिंग आ गया। फिर आता है इफेक्टिव एक्टिविटीज़। अब अफेक्टिव एक्टिविटीज़ है, इससे नाम नहीं पता चल रहा है कि अफेक्ट पड़ रहा है हमारे, तो फीलिंग हैप्पी, सैड, एंग्री। फिर अफेक्ट पड़ेगा तो हम, अच्छा अफेक्ट हुआ तो हम हैप्पी होंगे, बुरा हुआ तो सैड होंगे एंड एंग्री होंगे। उसके बाद में behaviour include not only the conscious, जो बिहेवियर है उन, उसमें हमने कॉन्शियस को ही इंक्लूड नहीं किया है, बल्कि subconscious and subconscious and unconscious को भी हमने इंक्लूड किया गया है। ठीक है, उसके बाद में हमने आपको एक ये और बताया था मैंने आपको कि जो सोल है, सबसे पहले हमने स्टडी ऑफ सोल हमने पढ़ा कि psychology क्या है, psychology is स्टडी ऑफ सोल।
Then we read psychology is the study of mind, then psychology is study of consciousness, and after that psychology is study of behaviour. Got it? समझ में आ गया? यहाँ तो कोई दिक्कत कमेंट में करें, कोई दिक्कत आए तो कमेंट में आप बताएं हमें। और थैंक्स फॉर वॉचिंग। मिलते हैं अगली वीडियो में। अगली वीडियो में हम आपको क्या पढ़ाने वाले हैं वो मैं आपको बता देता हूँ। एक तो मैं आपको पढ़ाऊँगा इसका psychology की मीनिंग, मीनिंग हो गया, and definitions, meaning, definitions, and हो सकता है तो मैं आपको इसका नेचर भी बता दूं, psychology का नेचर या नेचर के दो, या फिर इसका जो कैरेक्टरिस्टिक्स है psychology का वो भी मैं आपको लास्ट क्लास में बता सकता हूँ। ठीक है, लास्ट क्लास में हम केवल नेचर और meaning of meaning and definitions ही पढ़ेंगे। उसकी अगली क्लास में हम पढ़ेंगे आपके ये ओरिजिन कैसी हुई इसकी, कौन-कौन से साइंटिस्ट आए, फिजियोलॉजिस्ट आए, सॉरी फिजियोलॉजिस्ट क्या साइकोलॉजिस्ट आए, उन्होंने कौन-कौन सी स्टडी करी और क्या-क्या नाम दिया, वो सब पढ़ेंगे हम। तो देखते रहिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। और जितने भी वीडियो हम आपको प्रोवाइड करवा रहे हैं उन सभी के नोट्स आपको टेलीग्राम ग्रुप है उसमें मिल जाएंगे, उस प्रोवाइड करवाए हुए हैं, उसे ज्वाइन कर ले। डिस्क्रिप्शन लिंक है, आपको नीचे डिस्क्रिप्शन लिंक दी गई है, उसे ज्वाइन करें। डिस्क्रिप्शन लिंक में आपको टेलीग्राम की जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में, उसे ज्वाइन करें, इंस्टाग्राम पर फॉलो करें और जो कर सकते हो वो करो, बस पढ़ाई करो। ठीक है, मिलते हैं अगली वीडियो में, जब तक के लिए धन्यवाद, thank you.